तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे AJH और DSC के बीच में जो नेक्स्ट टी ट्वेंटी का मैच होगा शारजाह टी ट्वेंटी लीग का। बिना देरी किए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिंपली आपको बता देना है कि अगर इस मैच का फाइनल टीम चाहते हैं लाइनअप के बाद कोई भी अगर चेंजेस होता है हमारा टीम, जो अभी टीम हम लोग लास्ट में क्रिएट करेंगे सारे स्टेट्स के बेसिस पे, अगर उसमें कुछ चेंजेस होता है तो वो टीम आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जहाँ पे तीस हज़ार से भी अधिक मेंबर ने ज्वाइन कर लिया है। एक बार आप लोग भी ज्वाइन कर लें, जो इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में तीस हज़ार से भी अधिक मेंबर ने ज्वाइन कर लिया है भाइयों, तो एक बार ज्वाइन कर लेना। चलिए मैच के बारे में बात करते हैं बिना देरी की। ये जो मैच है शारजाह क्रिकेट के मैदान में ये मुकाबला होगा दोस्तों। यहाँ का पिच कंडीशन अगर आप देखेंगे तो ये एक बैलेंस पिच है, फिर भी अगर आप देखेंगे तो जिस प्रकार बीस ओवर का मैच हो रहा है, मतलब यहाँ पे दो सौ का आंकड़ा भी हम लोगों को देखने को मिला है। हालांकि AJH की टीम देखोगे तो एक मैच खेल चुका है जहाँ पे वन सेवेंटी एट का टारगेट मिला था, लेकिन AJH की टीम ने इस रन को चेस नहीं कर पाया था, इस वजह से AJH की टीम पहले मुकाबले में लॉस किया है। डीएससी की बात करेंगे तो ये पहला मुकाबला खेलेगा आज के मैच जो है, आज पहला मुकाबला रहने वाला है। इसमें AJH के टीम टीम की तरफ से आपको अदनान उल मल्क खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि ओपन करते हुए छब्बीस रन स्कोर करा है, टीम के कैप्टन है, ओपन करते हुए देखेंगे, इनको ले सकते हैं। अदनान अरीफ की बात करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों अट्ठारह रन स्कोर करा है, टीम के थर्ड डाउन पे खेलेंगे। अदनान खान जो कि ओपन करते हुए पंद्रह रन बनाया है, विकेट कीपिंग नजर आएंगे दोस्तों, ये भी टीम के बहुत बढ़िया प्लेयर है और ओपन करते हैं तो इन दोनों को जरूर ट्राई करना। बाकी ये भी टीम के जल्दी बल्लेबाजी करते हैं, बैटिंग ऑर्डर आप देख सकते हैं। निर्मल जो कि दोस्तों छह नंबर पर खेल रहे हैं, पांच रन बना के एक विकेट निकाला, ये भी चार ओवर की गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। फजल बेंग की बात करेंगे, सेकंड डाउन पे खेलते हुए फोर्टी फाइव रन बना के दो विकेट निकाले, चार ओवर गेंदबाजी करेंगे, सेकंड डाउन पे बल्लेबाजी भी करेंगे। कैप्टनसी के लिए सबसे महत्वपूर्ण बंदा रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि ये बल्लेबाजी भी काफी स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं और लास्ट मैच में गेंदबाजी भी काफी बढ़िया करा है। सेठ की बात करेंगे दोस्तों, पंद्रह रन बना के एक विकेट निकाला, ये बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर रहे हैं। नसीर अजीज, इनका रिकॉर्ड उतना मजबूत नहीं है, लेकिन याद रखना कंप्लीट चार ओवर गेंदबाजी करेंगे। वही बात करते हैं संजीत शर्मा जो कि दोस्तों आठ नंबर पे खेलते हुए तीन रन बना के एक विकेट निकाला, ये फोर ओवर गेंदबाज है। शाहरुख शेख जो कि ये फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए दस रन बनाए हैं, बाकी बॉलिंग से देखोगे तो इनको विकेट नहीं मिला। और लास्ट के जो दो खिलाड़ी है चार पांच नंबर पे खेलने के लिए आते हैं, उतना मजबूत नहीं है, तो इनको अगर आप चाहें इस मैच के अंदर अवॉइड कर सकते हैं। तो ये AJH का बैटिंग ऑर्डर है, ठीक है। प्लेइंग इलेवन में भी ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलेगा और बैटिंग ऑर्डर तो ध्यान रखना ये सेम देखने को मिलने वाला है, तो बैटिंग ऑर्डर पर आप ज़्यादा यहाँ पे फोकस करना। बाकी डीएससी के जो टीम है दोस्तों, DCS की टीम जो है ये पहला मुकाबला खेलेगा, तनिष चूरी खेलते हुए नजर आएंगे इस मैच के अंदर। विकेट कीपिंग में पच्चीस मैचेस खेले हैं दोस्तों अपने टी ट्वेंटी के करियर में, जहां पे सात सौ छियालीस रन स्कोर करा है, बॉलिंग करते हुए नजर नहीं आएंगे। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर इनका बल्लेबाजी देखोगे तो बहुत मजबूत है। शेट्टी की बात करेंगे, थर्टी सिक्स मैच में अगर आप देखेंगे एक सौ इकतीस रन स्कोर करा, ये भी बहुत मजबूत प्लेयर, इनको भी अपने टीम में ले सकते हैं। बैटिंग में अगर आप देखोगे फारूक को ट्राई करना, जो कि पांच मैच में अगर आप देखोगे तो सत्रह रन स्कोर करा, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर, इनके साथ भी अगर आप जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं दोस्तों। शाहजाद, हालांकि ये इनके बारे में अगर आप देखो, देखो इन दोनों में से कोई एक खेलेंगे, ठीक है, याद रखना इन दोनों में से कोई एक खेलेंगे, या फिर बहुत रेयर चांस है कि ये दोनों खेल सकते हैं एक ही मैच के अंदर।
बैटिंग में फारूक ये मतलब ज़्यादा एक्सपीरियंस है नहीं, लेकिन याद रखना ये खिलाड़ी टॉप पे खेल सकते हैं अगर लाइनअप में अगर रहेगा तो, तो ध्यान रखना। शाहजाद जो कि 22 मैच में अगर आप देखेंगे तो 554 रन स्कोर करा है, बॉलिंग कम करते हैं लेकिन बल्लेबाजी बहुत स्ट्रॉन्ग है इनका। वहीं अहद की बात करते हैं दोस्तों, 9 मैच में देखोगे 178 रन स्कोर करा है, बाकी बॉलिंग से फ्लॉप रहते। पुनिया मेहरा जो कि 40 मैच खेले अपने टी ट्वेंटी के करियर में, जहाँ पे नौ सौ नौ सौ अट्ठासी रन बना के 14 विकेट निकाले हैं, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी इनको ले सकते हैं। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे आदित्य सेठी खेलते हुए नजर आएंगे जो कि 7 मैच में चौवन रन स्कोर करा है, 12 विकेट भी निकाले हैं। ये भी बल्लेबाजी इनका कम सम, लेकिन बॉलिंग कंप्लीट आपको यहाँ पे करते हुए दिख जाएंगे इस मैच के अंदर। केशवानी बावन मैच में अगर आप देखेंगे फाइव रन बना के पचास विकेट अपने नाम किए हैं, बॉलर बहुत मजबूत है दोस्तों, साथ ही साथ बल्लेबाजी भी टीम के लगभग टॉप ऑर्डर पे करते हुए दिख जाएंगे। रौनक 46 मैच में अगर आप देखेंगे तो चौदह सौ सत्रह रन बना के अड़तीस विकेट निकाले हैं, बल्लेबाजी गेंदबाजी प्लस यहाँ पे इनका बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करते हुए दिखेंगे। और हाँ प्लस ये डेथ ओवर बॉलर है, ध्यान रखना, बहुत बढ़िया बॉल यहाँ पे बॉलिंग सबको पॉइंट दे सकते हैं। सूर्य सतीश जो कि 24 मैच में देखेंगे तीन सौ बावन रन बना के 15 विकेट निकाले, ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर इनको अपनी टीम में ले सकते हैं। वहीं समीम अली जो कि ये एक नए प्लेयर है, इनको इस मैच के अंदर ड्रॉप करते हुए चलेंगे। बॉलिंग अगर आप देखेंगे हर्षित सेठ खेलते हुए नजर आएंगे, 36 मैच में 60 विकेट निकाले, तीन सौ इक्यानवे रन बनाए भी हैं दोस्तों, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है, बॉलिंग तो कंप्लीट करेंगे ही, इनको जरूर ट्राई करना। दर्शन 25 मैच में अगर आप देखेंगे 33 विकेट निकाले, दो सौ बावन रन बनाए भी हैं, इनका बॉलिंग बहुत मजबूत है, इस मैच के अंदर गेंदबाजी बल्लेबाजी करने के बहुत कम चांस है दोस्तों, याद रखना। अभय जो कि 20 मैच में अगर आप देखेंगे तो बाईस मैच में 20 विकेट निकाले हैं, बॉलिंग बल्लेबाजी तो नहीं देखना है, बॉलर है, ध्यान रखना। शिवल बेवा जो कि 67 मैच में अगर आप देखेंगे, देखो इनका 67 मैच में बॉलिंग भी, बॉलिंग से बल्लेबाजी भी काफ़ी मजबूत है, बॉलर है लेकिन बल्लेबाजी भी काफ़ी मजबूत है और 60 विकेट निकाले भी हैं। ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा इस मैच के अंदर, गेम चेंज गेम चेंजर भी साबित हो सकता है अगर इस मैच के अंदर खेलते हैं तो। जस जो कि अगर आप देखोगे 38 मैच में 42 विकेट निकाले हैं, साढ़े तीन सौ प्लस रन स्कोर भी इन्होंने करा है, तो ये भी एक अच्छे गेंदबाज है, कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे अगर इस मैच के अंदर खेलते हैं तो। यहाँ पे देख लो प्लेइंग इलेवन ऑलमोस्ट सेम देखने को मिलेगा दोनों ही टीमों का। तो भाइयों अगर इन्फॉर्मेशन से अगर आपको जरा भी हेल्प मिल रहा है, देखो इसमें ना अगर आप चाहें तो खुद भी टीम क्रिएट कर सकते हैं, मतलब दोनों ही टीमों का रिकॉर्ड देख लो, जिनका भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में रिकॉर्ड काफी बेहतरीन है, लाइनअप के बाद उससे अपनी टीम में ले भी सकते हैं। बाकी मैंने आपके लिए टीम बना के रखा है, चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। इसमें जो विकेट कीपिंग में लेना है दोस्तों, एक खान को ट्राई करेंगे जो कि एजेज के टीम की तरफ से बहुत अच्छा पिक रहने वाला है, तो इनको मैं ट्राई करने वाला हूं क्योंकि टीम के टॉप ऑर्डर पे खेल रहे हैं। मैंने बैटिंग ऑर्डर जस्ट आपको बताया है। बैटिंग में अगर आप देखेंगे तीन बैट्समैन को ले रखा है। डीएसएस की टीम की तरफ से आपको और फारूक को ट्राई करना है, और फारूक जो कि बहुत बढ़िया प्लेयर है। एउल मलिक को ट्राई करेंगे दोस्तों, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है और बहुत अच्छे खेल सकते हैं इस मैच के अंदर, लास्ट मैच में काफी बढ़िया परफॉर्म भी करा है। बाकी पी मेहरा और ए आरिफ को मैंने इंपॉर्टेंट बताया था। पी मेहरा का टी ट्वेंटी रिकॉर्ड देखोगे तो बहुत मजबूत है, सिलेक्शन भले कम है लेकिन याद रखना बहुत अच्छा प्लेयर इस मैच के अंदर साबित हो सकते हैं। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तीन ऑलराउंडर को ले रखा है, एन अजीज, एस शर्मा और यहाँ पे दोस्तों केसवानी, ये तीन जो प्लेयर है ना तीनों को अपने टीम में जरूर ट्राई करना, जो आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। बॉलिंग में तीन बॉलर को मैंने ले रखा है, तीनों के तीनों हाई इंपॉर्टेंट बॉलर है, चार चार ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। एफ बैंक तो टीम के सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी भी करते हैं, तो कैप्टनसी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बंदा ये रहने वाला है, तो कैप्टनसी के लिए बैंक को सीधे आपको ट्राई करना है।
एंड अजीज भी बहुत बढ़िया प्लेयर है जो बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे, इस वजह से वाइस कैप्टनसी के लिए मैंने इनको ट्राई करके रखा है। तो ये जो अभी टीम है अभी आप लोग सेव कर लो, ठीक है। लाइनअप का वेट करना है, इस मैच का फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, जिसने ज्वाइन नहीं करा है जल्दी से कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में। बाकी मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।